तो बुलेटिन की शुरुआत करेंगे maharashtra से जुड़ी बड़ी खबर के साथ। maharashtra विधानसभा चुनाव से पहले राज्य सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। maharashtra कैबिनेट ने फैसला लिया है कि मुंबई में एंट्री करने वाले सभी पांच टोल बूथों पर हल्के वाहनों से टोल टैक्स नहीं वसूला जाएगा। यह फैसला आज रात 12 बजे के बाद लागू होगा। मुंबई के पांच एंट्री पॉइंट पर टोल प्लाजा है। इनमें वाशी, एरोली, मुलुंड, दहिसर और आनंद नगर शामिल है। इन पांचों टोल प्लाजा पर अब हल्के वाहनों को टोल टैक्स नहीं देना होगा। हल्के वाहनों की श्रेणी में कार, जीप, वैन आते हैं। आपको बता दें कि पिछले कई सालों से मुंबई के एंट्री पॉइंट्स पर टोल टैक्स माफ करने की मांग की जा रही थी। maharashtra के मुख्यमंत्री eknath shinde ने इस फैसले को मास्टर स्ट्रोक बताया है।
हम देने वाली सरकार है हमारी, हमारी देना बैंक है, उनकी लेना बैंक है। हम इतना ही कहते हैं कि आज जो टोल माफ किया है ये जनता की बहुत पुरानी मांग थी, मेरी भी पहले मांग थी, और इसलिए ये टोल माफी जो हुई है इसमें ये चुनाव में जुमला नहीं, ये पूरे ये चुनाव तक नहीं, ये हमेशा जो निर्णय लिया है वो लागू रहेगा।
तो maharashtra सरकार के इस फैसले पर राजनीति भी देखने को मिल रही है। शिवसेना यूबीटी maharashtra सरकार के फैसले को चुनाव से जोड़कर देख रही है। शिवसेना यूबीटी की नेता प्रियंका चतुर्वेदी के मुताबिक ये सरकार अब जाने वाली है।
ये वैसे ही है जिस तरीके से सत्ता के में रहने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कैसे हम सत्ता में कायम रहें। एक कहते हैं डिफीट के बाद निर्णय लिया गया है, एक इम्पेंडिंग डिफीट की वजह से निर्णय लिया गया है। पर जो भी है, ये स्पष्ट कर रहा है कि ये सरकार घबराई हुई है और ये सरकार जानती है कि इनके दिन अभी कुछ ही दिनों के हैं। चार दिन की चांदनी जो थी अब अमावस की रात होने को है।
तो आज आधी रात से हल्के वाहनों के लिए मुंबई से जुड़े पांच टोल फ्री होंगे। पांचों टोल में कलेक्शन का काम एमईपी इंफ्रा के पास है, लेकिन एमईपी ने कभी भी निवेशकों और सरकार को फायदा नहीं पहुंचाया है। तो क्या है मुंबई में टोल का खेल? टोल के खेल की इनसाइड स्टोरी बताने के लिए अब हमारे साथ है यतिन मोता। तो यतिन, बताएं क्या है ये टोल का खेल?
आज eknath shinde सरकार ने maharashtra में एक अहम डिसीजन लिया है। मुंबई की जो पांच एंट्री पॉइंट्स हैं इन पे टोल नाबूद कर दिया गया है। छोटी गाड़ियों के लिए ये एग्जेम्पशन रहेगा और आज मिडनाइट से ये इफेक्ट में आ जाएगा। इसके पीछे की आपको स्टोरी बताते हैं कि जो मुंबई एंट्री पॉइंट है इसको लेके कंपनी का निर्माण हुआ था कुछ सालों पहले, कुछ दशकों पहले, जिसका नाम था एमईपी इंफ्रा। एमईपी का फुल फॉर्म ही मुंबई एंट्री पॉइंट है और इसीलिए इस कंपनी का नाम एमईपी भी पड़ा। अगर कंपनी की बात करें तो जो सरकारी एजेंसीज हैं इनसे जो मुंबई के एंट्री पॉइंट्स हैं पांच, उनका टोल कलेक्ट करने का जिम्मा एमईपी को दिया गया था। और अगर हम बात करें तो ये कॉन्ट्रैक्ट नवंबर 2026 तक था। एमएसआरडीसी की बात करें तो यहाँ कंपनी के बहुत सारे बकाया हैं। अगर हम बांद्रा वर्ली सीलिंक की बात करें तो कंपनी का लगभग लगभग 400 करोड़ रुपए से ज़्यादा का बकाया यहाँ दिख रहा है। तो कंपनी जो टोल कलेक्ट करती है आ, वो कलेक्ट करती है लेकिन देती नहीं है, जिसके कारण ये टोल कलेक्शन आपको दिखाई दे रहा है ओवरड्यू। इसके अलावा जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली है, जो दिल्ली नगर निगम है, यहाँ से आ, कंपनी आ, की एक बड़ी आ, जो लायबिलिटी वो है लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ रुपए की। बैंकों की बात करें तो आईडीबीआई बैंक हो या बैंक ऑफ इंडिया हो, 200 करोड़ रुपए से ज़्यादा के बकाया है और आईबीसी और एनसीएलटी के तहत यहाँ कार्रवाई बैंक्स कर रही हैं। ऑब्वियसली कंपनी दिवालिया हो चुकी है, नेटवर्थ नेगेटिव हो चला है। और अगर हम बात करें कंपनी की तो शेयर होल्डर ने ही इतना नुकसान किया है, पब्लिक ने तो किया ही है क्योंकि जो टोल कंपनी ने कलेक्ट किए वो आगे एजेंसीज को दिए नहीं, जिसके कारण डेवलपमेंट के कई प्रोजेक्ट्स रुके। अगर हम बात करें कंपनी की तो 2024 में लगभग 34 परसेंट एमईपी का शेयर नीचे है। पिछले पाँच सालों का सीएजीआर निकाले तो 31 परसेंट के सीएजीआर से कंपनी के शेयर घट रहे हैं, गिर रहे हैं। और अगर हम पिछले पाँच वित्त वर्षों की फाइनेंशियल निकालें तो कंपनी ने लॉस ही लॉस किए हैं। 100 से 200 करोड़ रुपए के लॉस हर साल आपको करती हुई एमईपी इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी दिखाई दी है। अगर हम एफ वाई ट्वेंटी टू की बात करें तो सवा दो सौ करोड़ का लॉस और अभी जो latest balance sheet figure available है उसमें लगभग पौने तीन सौ करोड़ का लॉस एमईपी इंफ्रा ने किया है। तो ऑब्वियसली जो पब्लिक है उसने सफ़र किया है, जो शेयर होल्डर है इसने भी सफ़र किया है और कहीं ना कहीं सरकारी एजेंसीज भी एमईपी इंफ्रा के इस टोल कलेक्शन के चक्कर में अभी-अभी आपको एक बड़ा इम्पैक्ट करती हुई दिखाई पड़ रही है।
तो यतिन, इस टोल का खेल समझाने के लिए शुक्रिया, लेकिन आप हमारे साथ बने रहें, हम आपके पास वापस लौटेंगे मार्केट का अपडेट लेने के लिए। इस बीच आपको बता दें, बाबा सिद्दीकी मर्डर मामले में मुंबई पुलिस ने अब तक तीन लोगों को गिरफ्तार किया है, जबकि तीन आरोपी अभी भी फरार हैं। पुलिस ने चौथे आरोपी जिशान अख्तर की पहचान कर ली है। पुलिस ने पुलिस के हाथ जिशान अख्तर की क्राइम हिस्ट्री भी लगी है, जिसमें उसका असली नाम मोहम्मद यासिन अख्तर बताया गया है। जिशान अख्तर को 2022 में हत्या और डकैती के मामले में पंजाब के जालंधर से गिरफ्तार किया गया था। जेल से आने के बाद वो हरियाणा के कैथल गया और वहां से मुंबई आया। पुलिस सूत्रों के मुताबिक सभी आरोपी एक साथ रहते थे। बताया यह भी जा रहा है कि जिशान अख्तर लंबे समय तक लॉरेंस बिश्नोई के खास रहे गैंगस्टर विक्रम बरार के संपर्क में भी था। इधर maharashtra के मुख्यमंत्री eknath shinde ने कहा है कि इस मामले में किसी भी दोषी को बख्शा नहीं जाएगा और हत्या के दोषियों को फांसी के फंदे तक पहुंचाया जाएगा।
ये कानून व्यवस्था बनाए रखने की जिम्मेदारी हमारी है। और बाबा सिद्दीकी जिसके ऊपर जिन्होंने हमला किया, हत्या हुई है, एक को भी हम नहीं छोड़ेंगे, सभी को फांसी लगाएंगे।
चलिए अब जानते हैं बाजार का हाल। कारोबारी हफ्ते के पहले दिन बाजार का जोश हाई रहा। सेंसेक्स निफ्टी अच्छी बढ़त के साथ बंद हुए। सेंसेक्स पाँच सौ पाँच सौ बानवे पॉइंट चढ़ा तो निफ्टी में एक सौ चौंसठ पॉइंट की तेजी रही। वहीं निफ्टी बैंक में तो करीब एक दशमलव चार परसेंट तक की बढ़त भी देखने को मिली। डिटेल्स लेते हैं यतिन मोता से। तो यतिन, बताएं आज की हाईलाइट्स।
आज की अगर बाजार की हाइलाइट्स की बात करें तो निफ्टी फिर से एक बार 25,000 के शिखर के ऊपर बंद होता हुआ नजर पड़ा। निफ्टी में लगभग 160 अंक का सुधार और सेंसेक्स में लगभग 600 पॉइंट का उछाल आज के सत्र में देखने को मिला। सबसे बढ़िया तेजी बैंकिंग शेयर्स में रही, जहां निफ्टी बैंक के इंडेक्स में लगभग सवा परसेंट यानी साढ़े छह सौ पॉइंट का उछाल देखने को मिला। बाजार का हालांकि एडवांस डिक्लाइन रेशियो लगभग वन इस टू वन था, लेकिन रियल एस्टेट, आईटी और बैंकिंग शेयरों ने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस दिखाया। हालांकि मेटल्स और मीडिया शेयरों में थोड़ी बहुत सुस्ती देखने को मिली।
यतिन, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि किन शेयर्स में गिरावट रही और कहां तेजी देखने को मिली।
देखिए, अगर निफ्टी के टॉप गेनर्स की बात करें तो विप्रो, क्योंकि कंपनी एक बोनस इशू कंसिडर करने वाली है, शेयर में काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। लगभग चार परसेंट की तेजी के साथ विप्रो का आज शेयर बंद हुआ। इसके अलावा टेक महिंद्रा जैसे आईटी शेयरों में तेजी रही। एचडीएफसी लाइफ और एचडीएफसी बैंक के शेयरों में भी लगभग सवा दो परसेंट से ज़्यादा की आपने बढ़त देखी। लूजिंग साइड पे ओएनजीसी, मारुति सुजुकी, जो मेटल स्टॉक्स हैं, यहाँ टाटा स्टील और बजाज फाइनेंस जैसे काउंटर्स में थोड़ी बहुत सुस्ती रही। हालांकि mid cap end of the market काफ़ी स्टॉक स्पेसिफिक रहा। क्यूआईपी अनाउंसमेंट के बाद आपको ओबेरॉय रियल्टी में चार परसेंट की तेजी, फेडरल बैंक, कल्याण ज्वेलर्स और बीएसई लिमिटेड जैसे काउंटर्स में काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिली। फ्लिप साइड पे लूजिंग में आपको दिखाई पड़ेंगे टाटा केमिकल्स जैसे शेयर, जो एफएनओ का टॉप लूजर आज था, लगभग साढ़े छः परसेंट का डिक्लाइन। कोलगेट, बंधन बैंक पिछले हफ्ते की रैली के बाद थोड़ी बहुत मुनाफा वसूली और आईजीएल के शेयरों में भी लगभग चार परसेंट की मंदी देखने को मिली।
शुक्रिया यतिन इस पूरे मार्केट अपडेट के लिए। तो बाजार की नजर आज आने वाले रिलायंस इंडस्ट्रीज के नतीजों पर है। कैसे होंगे नतीजे बताने के लिए अब हमारे साथ जुड़ रही हैं हर्षदा सावंत। तो हर्षदा, बताएं किस तरह के नतीजे रह सकते हैं?
कंसोलिडेटेड बेसिस पर नंबर्स थोड़े से एवरेज रहेंगे, लेकिन जी हाँ, वो जियो ड्राइव करता हुआ दिखाई देगा ऑपरेशंस को, क्योंकि वो प्राइस हाइक का पूरा फायदा देखने को मिला है। लेकिन वो नंबर्स आपके सामने रख देते हैं। ध्यान रखिएगा, स्टॉक करीब सात परसेंट ईयर टू डेट अपना रिटर्न दे चुका है। अब सवाल यही है कि यहाँ से आगे किस तरह की वृद्धि देखने को मिलेगी। रिलायंस कंसोलिडेटेड आधार पर, कंसोलिडेटेड यानी कि तीनों बिजनेसेस मिलाकर अगर आप देखें तो रेवेन्यू 2.3 लाख करोड़ के आसपास आता हुआ दिखाई दे सकता है ईयर ऑन ईयर। मुनाफा पंद्रह हज़ार सात सौ अड़तीस करोड़ का अनुमान हम जताकर चल रहे हैं और इबिटा भी है जो करीब 39,587 करोड़ के आसपास रहेगा। वहीं अगर मार्जिन्स के फ्रंट पर अगर गौर करें तो ये 17.5% से घटकर 17% पर आ सकते हैं, लेकिन वो स्टेडी रहेंगे मार्जिन्स ईयर ऑन ईयर। लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर ज्यादा बेहतरी का अनुमान जरूर जताया जा रहा है। रेवेन्यू फ्लैट भले ही रहे 2.3 लाख करोड़ के आसपास, लेकिन मुनाफा जो है वो 4% बढ़ता हुआ दिखाई देगा पिछले तिमाही से इस तिमाही में। इबिटा में भी करीब 2% तक की वृद्धि का अनुमान है और ऑपरेटिंग मार्जिन्स जो हैं वो 17.5 परसेंट पर रहेंगे, जो पिछले क्वार्टर में 16.7 परसेंट के आसपास थे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस का अनुमान जताया जा रहा है। अब एक दो चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है कि इनके अलग अलग कारोबार में किस तरह का इम्पैक्ट आएगा। रिटेल बिजनेस अब तक थोड़ा सा नर्म रहा है, O2C में भी थोड़ा सा फ्लैटिशनेस देखने को मिल सकता है, लेकिन जो ड्राइवर रहेगा इन नंबर्स में वो जियो का परफॉर्मेंस रहेगा। टैरिफ में बढ़ोतरी के बाद ये जियो के नंबर्स आ रहे हैं, तो उस लिहाज से एक अच्छा खासा पुल अप देखने को मिल सकता है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन सिंगापुर में थोड़े से नर्म रहे हैं, तो उसका भी कहीं ना कहीं इंपैक्ट देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर तिमाही में। लेकिन जो हाई पॉइंट है जियो, उस पर मैं ज़्यादा टाइम देना चाहूँगी क्योंकि बिट्टा में करीब 9 परसेंट तक का ग्रोथ ये प्राइस हाइक ड्राइव करता हुआ दिखाई देगा। आरपू अगर आप कंपेयर करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर आधार पर लगभग सात परसेंट का जंप है, यानी कि जो स्टेडी रह रहा था ARPU average revenue per user one eighty one rupees सत्तर पैसे के आसपास, उसमें बढ़कर ये एक सौ तिरानवे, एक सौ चौरानवे की ओर जाता हुआ दिखाई देगा। और ये 200 की ट्रैजेक्टरी में जितना जाएगा उतना बेहतर रहेगा इनफैक्ट कंपनी के लिए, तो वो एक चीज़ है। साथ ही साथ आप देख ध्यान रखिएगा कि सेकंड क्वार्टर में रिटेल बिजनेस लगभग पाँच परसेंट तक की ग्रोथ दिखा सकता है एबिटा में। O2C business में एबिटा थोड़ा सा नर्म रह सकता है क्योंकि रिफाइनिंग और पेटकेम मार्जिन्स में कुछ कुछ नरमी देखने को मिल रही है। दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है कि यहाँ से आगे O2C का आउटलुक कैसा है, साथ ही साथ रिटेल बिजनेस में किस तरह के और नए फुटप्रिंट्स और कितने नए स्टोर्स कंपनी खोलते, खोलती हुई दिखाई देगी, और फेस्टिव डिमांड के लिए तैयारी क्या है, क्योंकि वही मेरे ख्याल में थर्ड क्वार्टर में एक बहुत बड़ा ड्राइवर रहने वाला है अक्रॉस इंडस्ट्रीज और रिलायंस के लिए भी, क्योंकि रिटेल एक बहुत बड़ा बिजनेस है, उसमें भी ग्रोथ आती हुई दिखाई देगी आउटलुक के लिहाज से।
शुक्रिया हर्षदा जी इस पूरी जानकारी के लिए। और साथ ही आपको एक डिस्क्लेमर भी दे दें कि आप जो चैनल देख रहे हैं वो नेटवर्क 18 का हिस्सा है, इसका कंट्रोल और ऑनरशिप इंडिपेंडेंट मीडिया ट्रस्ट के पास है और इसकी सोल बेनिफिशियरी रिलायंस इंडस्ट्रीज है। भाविश अग्रवाल की ओला पर एक के बाद एक सरकार का डंडा चल रहा है। इलेक्ट्रिक स्कूटर की सर्विस में शिकायतों के बाद अब सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने कैब सर्विस को आड़े हाथों लिया है। सीसीपीए ने ओला कैब्स में रिफंड पॉलिसी को दुरुस्त करने को कहा है। ज्यादा जानकारी के लिए बात करते हैं संवाददाता रोहन सिंह से। तो रोहन, बताएँ सीसीपीए ने क्या आदेश दिया है?
जी, इससे पहले भी सीसीपीए कई बार ओला को आड़े हाथों ले चुकी है, लेकिन इस बार मामला है रिफंड को लेकर। दरअसल जब आप ओला में ग्रीवेंस सेक्शन में जाते हैं ओला कैब्स में, और अगर आप अपना रिफंड चाहते हैं तो आपके पास सिर्फ एक विकल्प रहता है, वो विकल्प है कूपन कोड का। सीसीपीए ने कहा है कि ये सही नहीं है, एक ग्राहक जो है उसको विकल्प होना चाहिए, वो कूपन कोड लेना चाहे या फिर वो सीधे जो रिफंड है वो अपने बैंक अकाउंट में चाहे। इसको लेकर क्लियर ऑप्शन लिखना चाहिए ओला कैब्स को, और इसी के लिए ओला कैब्स को ये डायरेक्शन दिया गया है कि वो अपनी रिफंड पॉलिसी को ठीक करे और कंज्यूमर को साफ साफ ये इन्फॉर्मेशन दे कि वो किस तरीके से कूपन का भी इस्तेमाल कर सकता है और, और जो अपना अकाउंट डिटेल डालने का जो ऑप्शन है वो भी उसको देने का विकल्प दिया जाए। इसको लेकर सीसीपीए ने कहा है। दूसरी तरफ जब आप ऑटो रिक्शा बुक कराते हैं ओला कैब्स के जरिए तो उसमें इस वक्त कोई भी बिल या इनवॉइस का ऑप्शन नहीं है। ये साफ तौर पे जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है उसका उल्लंघन है और ओला को ऐप्स को कहा गया है इसे जल्दी से जल्दी ठीक करें और जो कंज्यूमर है जो ऑटो रिक्शा भी बुक कराते हैं उन्हें भी बिल दिया जाए। अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर कार्रवाई की जाएगी और ओला कैब्स को एक तय समय सीमा में इन दोनों चीज़ों के बारे में जो है उन्होंने क्या करेक्टिव मेजर्स लिए हैं इसकी जानकारी देने को कहा।
शुक्रिया रोहन इस पूरी जानकारी के लिए। तो ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने वाले लोगों की शिकायतों का कैसे होगा निपटारा, जानने के लिए जरूर देखिए आज शाम कंज्यूमर अड्डा पांच बजकर सत्तावन मिनट पर। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। निज्जर हत्याकांड को लेकर जहर उगल रहे कनाडा की ट्रूडो सरकार पर भारत ने कड़ा पलटवार किया है। भारत ने कहा है कि ट्रूडो सरकार भारत के खिलाफ जो आरोप लगा रही है वो सरासर गलत है और सिर्फ राजनीति के लिए वो ऐसा कर रहे हैं। भारत ने सभी आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में कनाडा ने इंडियन हाई कमिश्नर और दूसरे डिप्लोमेट्स के हाथ होने का आरोप लगाया था। प्रधानमंत्री इंटर्नशिप स्कीम में दो दिनों के अंदर दो लाख अस्सी हजार से ज्यादा कैंडिडेट्स ने रजिस्ट्रेशन किया है। सरकार ने 12 अक्टूबर यानी विजयदशमी के दिन इस पोर्टल को लॉन्च किया था और अब तक एक सौ तिरानवे कंपनियों ने अपनी वैकेंसीज इस पोर्टल पर इस पोर्टल पर पोस्ट की है। डिटेल्स लेते हैं आलोक प्रियदर्शी से। तो आलोक, बताएं प्रधानमंत्री इंटर्नशिप स्कीम से जुड़ा हुआ क्या बड़ा डेवलपमेंट है?
बिल्कुल, देखिए जो प्रधानमंत्री इंटर्नशिप स्कीम है इसको जबरदस्त रिस्पांस मिल रहा है। अभी जो ताज़ा जानकारी जो मिली है हमें सूत्रों के मुताबिक, उसके मुताबिक दो लाख अस्सी हजार से ज्यादा कैंडिडेट्स ने इस पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है। मैं बता दूं कि जो सरकार की का टारगेट है कि इस फाइनेंशियल ईयर के एंड तक सवा लाख कैंडिडेट्स को इंटर्नशिप देना है, जिसके लिए बहुत सारी कंपनियों की तरफ से वैकेंसीज इस पोर्टल पर डाले गए हैं। आ, सरकार का टारगेट है कि जो टॉप 500 कंपनीज हैं वो आगे आएंगी इसमें, और जो अभी तक जानकारी मिल रही है उसमें एक जो टॉप कंपनियां हैं उन्होंने एक लाख से ज़्यादा जो है अपना पोस्ट इस पोर्टल पर अपलोड किया है और लगातार अपलोड कर रही हैं। इसको देखते हुए जो पोर्टल पे वैकेंसी अपलोड करने की जो तारीख बारह तारीख से पहले थी उसको बढ़ा दिया गया है। और वहीं जो बारह तारीख को इसको लॉन्च किया गया था आम पब्लिक के लिए, सभी कैंडिडेट्स के लिए जो कि प्रधानमंत्री इंटर्नशिप के लिए इच्छुक थे, वो लगातार विजयदशमी के शाम से ही इसमें अप, अपलोड कर रहे हैं। बहुत सारी कंपनियां इसमें, मारुति से लेकर रिलायंस, तमाम जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं देश की टॉप कंपनियां, वो सभी इसमें अपने पोस्ट डाले हुई हैं। और सरकार की इस का टारगेट था कि पाँच साल के अंदर एक करोड़ युवाओं को इस योजना के तहत मैन्युफैक्चरिंग जॉब में और तमाम अलग अलग तरीके के जॉब में स्किल करना है। तो कुल मिलाकर अभी तक की जो ताज़ा स्थिति है प्रधानमंत्री इंटर्नशिप स्किल की, उसमें यही है कि दो लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा कैंडिडेट ने इस पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है।
शुक्रिया आलोक इस पूरी जानकारी के लिए। तो इस बार भी दिल्ली में दिवाली बिना पटाखे वाली होगी। दिल्ली सरकार ने पटाखों की बिक्री और इस्तेमाल पर बैन लगा दिया है। एक जनवरी तक प्रदूषण की वजह से पटाखे बैन रहेंगे। इसके अलावा ऑनलाइन पटाखे भी नहीं बेचे जाएंगे। साथ ही पटाखों का भंडारण भी नहीं किया जा सकता है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने दिल्ली के लोगों से इस मामले पर सहयोग की अपील की है ताकि प्रदूषण को बेकाबू होने से रोका जा सके। तो चलिए मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन जाने से पहले आपको बताते हैं आज के आवाज अड्डा के टॉपिक के बारे में। maharashtra में कभी भी चुनाव की तारीखों का ऐलान हो सकता है। इससे पहले maharashtra की राजनीति में घमासान मचा हुआ है। आज आवाज अड्डा में इसी पर ही होगी बड़ी चर्चा शाम सात बजकर सत्तावन मिनट पर।